उत्रा खंड के उधम सिंग नगर के गदरपुर पुलिस ने चोरी के तीन मोटर साइकिल के साथ एक युवक को गृफतार किया मामले की जानकारी देते हुए पुलिस छेत्रा धिकारी भूपेंद्र सिंग भंडारी ने बताया कि गदरपुर पुलिस को दोवाहन चोरी होने की तहरीर प्राप्त हुई थी जिस पर कार्यवाही करते हुए था राध्यक्ष राजेश पांडे के नेतरत में सब इंस्पेक्टर ओम प्रकाश पूरन सिंग तोमर और अन्य पुलिस कर्मी इस मामले का खुलासा करने में लगे थे विभिन प्रकार की सीसी टीवी जाच की गई और एक व्यक्ती पर हमारे मुखबीर की नजर बनाए हुए थे इसी करम में कुलवंत नगर पिपली जंगल के पास से एक युवक आता हुआ दिखाई दिया पुलिस ने उसे रोका जिससे वह हरबढा कर गिर गया पुलिस ने सकती से पूचताज की तो अपनी मोटर साइकल चोरी की होना बताया और जाडियों से दो अन्य बाइक भी बरामत करवा दी इस युवक को गिरफतार कर मानिनीय न्यायाले की समक्ष पेश की आ गया है गदरपूर थाना शेतर में काफी दिनों से बाहन चोरी की गटना ही हो रहे थी जो बीजबीज मोग खुला सा भी हो रहे थे इसमें दिनांग 13-8 को और 14-8 को दो बाइक हैं फिर इसी गदरपूर थाना शेतर से चोरी हुई थी जिसकी थाने पर अभ्योग पंजिकरित किया गया था जिसमें एसो के द्वारा यहां पर टीम है बनाई गई थी अलग-अलग टीम है गठित की गई थी 22 तारी को एक टीम भुपिंदर एसा ही है जो सगनिया चोकिन चार्ज है उनके द्वारा मजला शिला वाली रोट पर बान चेकिंग की जा रही थी तो उसमें एक ब्यक्ति शंग्दित था और वो तेजी से बाइक चला करके ले जा रहा था उसको जो हमारी टीम द्वारा रोका रोकने पर वो अड़बडा गया और आगे जा करके वो गिर गया पर हर कबर पर